मित्रो अपने रूसी मुनी क्यों गाई के गोबर को विशेश महत्व दे रहे थे गोबर के अंदर क्या एनर्जी है गोबर कैसे रेडियेशन फ्री करता है यूमन बोडी को इतना फरक पड़ता है और मैं यह जूटनी के रहा हूं इसमें कोई मोनोपोली नहीं है आप घर जाके आप भी ट्राइ कर सकते हो मित्रो जब बात आती है गोबर की गोबर के कर रहा हूं कि सत्य को सामने लाना का मैं कोई साइंटिस्ट नहीं हूं लेकिन दुनिया में हर इनसान को अधिकार है रिसर्च करने का और जाच करने का अब भी हम एक छोटा सा प्रयास कर रहे हैं कि गाई के गोबर में रहने वालों को कोरोना नहीं हुआ गाई के गोबर में और गोमुत्र के साथ काम करने वाले लोगों को बीमारिया नहीं होती और यह सब हम सुनते आते हैं बहुत समय से को एनर्जी देता है यह सारा साइंस के साथ रिसर्च का विसे है यह इसमें रिसर्च होगा तो बहुत सारी बाते जा सामने आएगी आपको अभी हम छोटा सा एक ट्राइल दिखाते हैं कि एक अपने भाई है उसकी एनर्जी टेस्ट करते है आओ भाई यह दो लोगों में हम दोनों की एनरजी टेस्ट कर रहे हैं, सिद्वाम हाथ्थी दबाई कितना नीचा होता है, एकदम एजीली हो जाता है, आराम से हो जाता है, अब ये दोनों को गाई के गोबर के पाउडर उसके उपर पेर रखवाते हैं, आज आओ गई, कुछ फरक हुआ क्या, अब इसको देखो, अब खाली ट्राइ देखो ये, अब अब देखो इसका क्या फरक पड़ता है, कोई फरक आया क्या, ये गाई के गोबर का पाउडर है, इतना पाउडर ये खाली इससे बढ़ जाता है, अभी आप नीचे आ जाओ, अब इसको इस दोनों को एक कॉल ड्रिंग्स पिलाएंगे, जो लोग आजकल बजार में बहुत पिते है, बस खाली मूँ में भर लो, अवे आथ दबाएंगे, इतना फरक पड़ता है, आप देख रहे हैं, है ना, एक दम इजीली हो जा रहा है, आज अब भई, इतना फरक पड़ता है, और में ये जूटनी के रहा हूं, इसमें कोई मोनोपोली नहीं है, आप घर जाके आप भी ट्राइ कर सकते हो, ये और मूँ साप करवाने के बाद उसको गोबर की माला पहनाते है, गोबर की माला पहनने से क्या फरक पड़ता है, उसका भी हम खनाओ, तो ये फरक या जाओ, कि आप से बात जो है न ये साइंस का विसेया passado, मैरी तो मैं साइंटिस्ट हो नहीं, representing साइंस के लोग ецड़ता जो साइंटिस्ट है, उसको गोबर की एनजी के उपर काम करना चाहिए, और गोबर को गले तले नहीं चमजना जाहिए गोबर एक बहुत बड़ा साइंस है और बहुत बड़ा विशय है क्योंकि अपने रुसी मुनी और अपने परमपरा से जुड़ा हुआ ये एक विशय है ये की आशन है गाई के गोबर से बना अब इसके उपर खड़े रखके ट्राइ करवाते हैं आज आज़ाओ बहुत फरक पड़ता है गोबर के आशन पर गाई के गोबर का आशन इसको आप मेडिटेशन के उसमें भी यूज कर सकते हो इसको आप बैठने की जगा पर भी यूज कर सकते हो इसको आप जो है ओफिस में भी यूज कर सकते हो इसको आप छोटा बना के कार में भी यूज कर सकते हो ओफिस में जहां पर आपके पेर रहते हैं वहाँ पे इसको रख सकते हो तो इस प्रकार से गोबर एक महुत मानवियर जीवन में बहुत विशेश पुर्णा इसका उपयोग है और उसको अलग-अलग तरीके से इसकी टोपी बना के भी पहन सकते हो, इसकी माला पहन सकते हो, और इसको अपने जीवन में जहां भी जोड सकते हो, वहां जोडना चाहिए, यदि आप तंदूरस्त और स्वस्त रहना चाहते हो, तो मैं इमोशनली कोई बात नहीं करता हूँ, गोबर का एक बहुत बड़ा रह ने उसी गाई का सुद्ध नसल की गाई का उसी गाई का गोबर यग्या में लिया जाता है, उसी गाई का गोबर से कुटीरे लिपी जाती है, उसी गाई का गोबर मनुश्य को रोगमुक्त कर सकता है, गोबर में बहुत ज्यादा उर्जा है, लेकिन समझ्या ये है कि उसके पर काम नहीं हो रहा है आज हम आये हैं फिर से में इनको एक ट्राइल के लिए यहां लाया हूं अपने दो साथी है उसको अभी आप उसका गोसला के अंदर क्या पावर रहता है चपल पहन के प्लास्टिक के चपल पहन के क्या पावर रहता है और बिना चपल से क्या पावर र करेंगे अब गाय के ऊपर आथ रख के ट्राइ करेंगे तो यह जो है बहुत फरक पड़ता है एनर्जी टेस्टिंग करने से गाय के गोबर में रहने से इनसान को कभी बीमारी नहीं आती गाय के साथ काम करने वाले कम बीमार होते है यह जो सब वास्तविक्ता है वो सही है ऐसा नहीं है कि फरोड है और गोबर से मनुस्य जीवन को बहुत ही लाब हो सकता है परोड़ता है झाल झाल